दोस्तों, एक नया मुसीबत सामने आ रहा है। क्या है वो मुसीबत, आप सबको इस वीडियो में पता चल जाएगा, तो वीडियो ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए हुए। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी अपडेट्स आप लोगों को नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों, आज जो है कौन से टॉपिक पर बात करने वाला हूँ, अगर आप लोग लोन नहीं भी लिए हो, आप लोगों का सिबिल जो है वो खराब होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये आप लोग सही सुन रहे हो कि सिबिल खराब कैसे होगा अगर आप लोग लोन नहीं ले रहे हो तो। लेकिन दोस्तों ऐसा हो रहा है अभी के टाइम में बहुत सारे लोगों का सिबिल जो है डाउन हो रहा है, लोन नहीं लिया है फिर भी। अभी ये कैसे हो रहा है थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ। देखिए, अगर मानो कि आपने लोन नहीं लिया, लेकिन क्या होता है कि आप किसी भी लोन एप्लीकेशन में जाके लोन के लिए अप्लाई करते हो, ठीक है, या फिर इंक्वायरी करते हो लोन के एप्लीकेशन के लिए कि आपको लोन मिल सकता है या फिर नहीं, सिबिल चेक करते हो, तो उससे क्या होता है कि आपका जो इंक्वायरी होता है वो सिबिल में रिपोर्ट करता है। सिबिल में जब रिपोर्ट करता है तो वहां पे आपका सिबिल जो है वो डाउन होता है। अब नेक्स्ट क्या है, आप लोन लो या फिर ना लो, आपके नाम पे लोन वहां पे रजिस्टर्ड हो जा रहा है, लोन वहां पे चला जा रहा है। दिखेगा कोई ऐसा अमाउंट आपको आपके सिबिल पे दिखेगा, आपके पास आया ही नहीं, आपने कभी अप्लाई किया ही नहीं। अभी जो है 80% लोगों के पास ये सब जो है चीजें देखने को मिल रहा है कि आप उन लोगों ने लोन लिया ही नहीं, फिर भी जो है उनके सिबिल में शो कर रहा है लोन का अमाउंट। अब ये कैसा फ्रॉड है अभी? तो दोस्तों ये फ्रॉड अभी के टाइम में हो रहा है। अगर आप लोन भी नहीं भी ले रहे हो तो आप लोगों के जो सिबिल में है इफेक्ट करेगा। तो ये सब चीज़ों से आप लोगों को सावधान होना है। आप लोग कैसे सावधान हो सकते हो, आप लोग जरूर चेक करिए आपका सिबिल। आप सिबिल कैसे चेक कर सकते हो, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है प्ले स्टोर में, जैसे कि वन स्कोर, ये भी एक एप्लीकेशन है, पैसा बाजार डॉट कॉम जो एप्लीकेशन है उसमें भी आप चेक कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे सिबिल रिपोर्ट चेक करने वाला एप्लीकेशन प्ले स्टोर में अवेलेबल है। तो ये सबसे बीच बीच में आप लोगों को सिबिल जो है चेक करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप लोगों को कोई अननोन आप लोगों को लोन एप्लीकेशन या फिर लोन अमाउंट आप लोगों को देखने को मिले, तुरंत आप लोगों को सिबिल डिपार्टमेंट में कांटेक्ट कराना करना चाहिए और आप लोगों को वहाँ पे इन्फॉर्मेशन देना चाहिए कि इस तरीके का लोन जो शो कर रहा है वो आपका नहीं है। अब वहाँ पे रिपोर्ट कैसे कर सकते हो, साइड में ही आप लोग जहाँ पे लोन का अमाउंट देख रहे हो वहाँ पर ही रिपोर्ट है इशू आप लोगों को दिखने को मिलेगा। उसको क्लिक करने के बाद आपको डिटेल फिल करना है। डिटेल फिल करते ही वो सिबिल डिपार्टमेंट के पास चला जाएगा, वो इंक्वायरी करेगा, उसके बाद जो है आपका प्रॉब्लम रिजोल्यूशन मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ें अभी के टाइम में हो रहा है। लोन ली नहीं भी लेने के बाद आप लोगों का सिबिल जो है वो गिर सकता है, 300 तक गिरा देगा, ठीक है। तो ये सावधानी आप लोगों को बरतना है, क्योंकि आप लोगों को पता है ही नहीं कि आपके सिबिल में लोन का कोई वहाँ पे इफेक्टेड है, वहाँ पे लोन जो है शो कर रहा है, तो आप बिंदास रह रहे हो। उसके बाद कभी आप लोग लोन लेने के लिए जा रहे हो तो तब पता चल रहा है कि आपका सिबिल जो है डाउन हो गया है। क्यों डाउन हुआ है? एक जो है ओवरड्यू आपके सिबिल में शो कर रहा है, अब वो लोन तो आपने नहीं लिया है। तो ये सब चीज़ें अभी के टाइम में हो रहा है, बहुत सारे लोगों के साथ हुआ भी है। तो ये आप लोगों को अवेयरनेस करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग इस तरीके का प्रॉब्लम अगर फेस कर रहे हो तो कैसे इससे निकल सकते हो। मैंने बता दिया आप लोगों को। अगर इस तरीके का प्रॉब्लम आप लोग देख रहे हो तो आप लोग सीधा जो है डायरेक्टली जो जिस भी डिपार्टमेंट में आप लोगों को दिख रहा है, सिबिल दिख रहा है, एक्सपीरियन में दिख रहा है या फिर हाई मार्क में दिख रहा है, तो वहाँ पे आप लोग डायरेक्टली जो है रिपोर्ट करिए कि ये जो लोन एप्लीकेशन है ये मैंने नहीं लिया है, और सारा कुछ डिटेल आप लोग वहाँ पे शेयर करिए, बाकी रेजोल्यूशन आपको मिल जाएगा। क्योंकि आप लोगों को पता है dhani एप्लीकेशन क्या किया था, दूसरे के पैन कार्ड से लोन प्रोवाइड कर रहा था किसी तीसरे पार्टी को, तो इसीलिए क्या हो रहा है कि इस तरीके का फ्रॉड हो रहा है, सिर्फ dhani नहीं कर रहा है, बहुत सारे एप्लीकेशन भी कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ों से आप लोग थोड़ा सा सावधान रहिए दोस्तों। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चले टाटा बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।